सब्सक्राइब करें सब हिंदी न्यूज चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन ताकि आपको मिले ताज़ा खबरें सबसे पहले। समाज सेवी कार्यकर्ता अन्ना हजारे ने एक बार फिर अपने फौलादी इरादों से सरकार को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। 23 मार्च से अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर बैठे अन्ना से मोदी सरकार द्वारा संपर्क किया गया है। केंद्र के दूत और महाराष्ट्र के मंत्री गिरीश महाजन ने इस सामाजिक कार्यकर्ता को भरोसा दिलाया कि उनकी ज्यादातर मांगों पर ध्यान दिया जाएगा। गिरीश महाजन सोमवार को अन्ना से मिले थे, जिसके बाद आज उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि आज वे अन्ना हजारे को एक लिखित प्रस्ताव देने वाले हैं, जिसमें उनकी मांगों के उत्तर होंगे। उन्होंने कहा कि हमें उम्मीद है कि वह अपना अनिश्चितकालीन अनशन मंगलवार को समाप्त कर देंगे। हालाँकि अन्ना की टीम की तरफ से फिलहाल अनशन या महाजन से हुई मुलाकात के बारे में कोई बयान नहीं दिया गया है। गौरतलब है कि महाजन महाराष्ट्र में जल संसाधन एवं चिकित्सा शिक्षा मंत्री हैं। महाजन ने कहा कि अन्ना की ग्यारह मुख्य मांगों में से करीब सात आठ पर सहमति बनी है। इनमें लोकपाल की नियुक्ति और किसानों की उपज को बेहतर मूल्य प्रदान करना भी शामिल है। केंद्रीय बजट में किसानों को उनकी उपज का बेहतर मूल्य देने पर ध्यान दिया गया है। लोकपाल के मामले में दो बैठकें हुई हैं और इस मुद्दे का हल तीसरी बैठक में होने की संभावना है। बताया जा रहा है कि 23 मार्च से अनशन पर बैठे अन्ना का वजन चार किलो घट गया है।